हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं इस पृथ्वी पर मौजूद पांच ऐसे विचित्र जीव जिनके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना या देखा होगा। तो हमारे लिस्ट का सबसे पहला जानवर है एक ऐसा सांप जिसके सींग होते हैं। जी हाँ, ये एक ऐसा सांप है जिसे सींग है और इसे कहा जाता है, इसका नाम है horn viper snake. इसे सहारान horn viper snake भी कहा जाता है क्योंकि ये सहारा के मरुस्थल में पाए जाते हैं। साथ ही इसे the horn desert viper भी कहा जाता है क्योंकि ये डेजर्ट में होते हैं, अर्थात मरुस्थलों में पाए जाते हैं और काफ़ी विषैले होते हैं, तो इनके नाम में वाइपर लगा हुआ है। ये काफ़ी विषैले होते हैं। ये उत्तरी अफ्रीका और मध्य पूर्व के कुछ हिस्सों में पाए जाते हैं। इनकी बहुत सारी खास बातें हैं, जैसे इन्हें इनके आँखों के ऊपर सींगों के द्वारा पहचाना जा सकता है। इनकी कुछ प्रजातियों में मात्र एक सींग होते हैं और कुछ प्रजातियों के तो मतलब पूंछ में झुनझुने होते हैं, जिसको बजा करके वो अपने शिकार को, ये अपने पूंछ को हिला करके अपने शत्रु को या फिर अपने शिकार को चकमा दे लेते हैं। ये बड़ी आसानी से बालू में छिप सकते हैं। ये अपना पूरा शरीर बालू के नीचे दबा लेते हैं और इनके शरीर का रंग भी ऐसा है कि बालू में ये दिखाई भी नहीं देते हैं और अपने सिर को निकाल के रखते हैं। लेकिन जैसे ही इन्हें कोई शिकार दिखता है, ये अपने सिर को भी नीचे कर लेते हैं बालू के नीचे, और इनका शिकार जब इनके सामने आता है तो वो बच ही नहीं पाता है क्योंकि ये काफ़ी आसानी से और काफ़ी सटीक तरीके से उन पर हमला करते हैं। ये देखिए, इनके बाइट से कोई भी शिकार बच नहीं पाता है। अब हम अपने वीडियो के अगले लिस्ट पे चलते हैं, जो कि अगला जानवर है और उसका नाम है tarsier. आप ध्यान से देखिए, इस जानवर को ये अपने फुर्ती के लिए जाना जाता है। इसकी पकड़ पेड़ों पर इतनी ज़्यादा मजबूत होती है कि ये कभी गिरता नहीं है और काफ़ी आसानी से किसी भी छोटे कीड़े मकोड़े या फिर गिरगिट या पौधे पे पाए जाने वाले छोटे जंतुओं को बड़ी आसानी से चटक कर जाता है। आप इसकी पकड़ को देखिए, ये इतना ज़्यादा तेज़ होता है छलांग लगाने में कि कुछ कहा नहीं जा सकता है। इसकी बड़ी आंखें काफ़ी डरावनी होती है, लेकिन ये फुर्तीले और चंचल स्वभाव के होते हैं। ये पहले व्यापक थे, किंतु अब ये सीमित रह चुके हैं। विशेष रूप से ये एशिया के, पूर्व एशिया के द्वीपों पर पाए जाते हैं, जैसे फिलीपींस, मलेशिया, इंडोनेशिया और ब्रुनेई के जंगलों में पाए जाते हैं। ये काफ़ी फुर्तीले और साहसी भी होते हैं। ये जल्दी डरते नहीं हैं किसी से और इनके हाथ और पाँव ऐसे बने होते हैं जैसे ये पेड़ों पर आसानी से पकड़ सकते हैं, पेड़ों पर आसानी से पकड़ बना लेते हैं। तो ये काफ़ी सुनहरे दिखते हैं, मतलब काफ़ी क्यूट दिखने वाले जंतु हैं। इन्हें पालतू बनाया जा सकता है या नहीं, ये तो कहा नहीं जा सकता, लेकिन ये काफ़ी फुर्तीले और चंचल होते हैं।
ये पौधे पर पाए जाने वाले गम को भी खाते हैं, जैसे पौधे से जो रेजिन निकलता है, गोंद निकलता है, उसे भी खाते हैं और जीवित रहते हैं। वनों की कटाई के कारण इनका आवास भी प्रभावित हो रहा है और ये अब काफ़ी कम संख्या में बच गए हैं। तो इनको भी मतलब ऐसी सूची में डाला गया है जहां इनके संरक्षण की आवश्यकता है। ये जब जंगलों में दिखते हैं तो काफ़ी लोग इसे देखते रहते हैं, क्योंकि इसकी आंखें इतनी बड़ी-बड़ी होती है और डरावने भी ये दिखते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने लिस्ट के अगले जानवर पर और उसका नाम है Pygmy marmoset. ये इस पृथ्वी पर मौजूद सबसे छोटा प्राइमेट्स है, मतलब कि एक ऐसा बंदर है जो बहुत ही छोटा होता है। ये इतना छोटा होता है कि आपके मुट्ठी तक आ जाए, आपके हथेली पे खड़ा हो सकता है। आप जैसा कि इस फोटो में देख पा रहे हैं, ये काफ़ी छोटा होता है। आपने इस बंदर को आज तक हो सकता है आपने इसे पहले कभी नहीं देखा होगा। अक्सर बंदर अपने पेट में बच्चों को रखते हैं, पेट से चिपका कर, लेकिन ये काफ़ी छोटा है और अपने बच्चे को पीठ पे रखता है। सोचिए एक बड़ा सा Pygmy marmoset आप आ सकता है तो उसका छोटा बच्चा कितना छोटा होगा। और ये सबसे खास बात इसकी है कि ये पालतू बनाया जा सकता है। ये पालतू भी हो सकते हैं, इन्हें पाला भी जाता है। ये दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी अमेजन बेसिन के वर्षा वनों में पाए जाते हैं। यह बंदरों की प्रजाति का सबसे छोटा बंदर है और इसका वजन मात्र 100 ग्राम होता है। यह भी पौधे से निकलने वाले गम को खाते हैं। आप इस वीडियो में देख पा रहे होंगे तो आपको ज़रूर यकीन हो गया होगा कि हाँ, ऐसा बंदर भी होता है। अब बढ़ते हैं अगले लिस्ट पर। ये कैसा जानवर है? इसका नाम pangolin है। ये भारत में भी पाया जाता है और कई देशों में पाया जाता है। यह इसके शरीर पर केराटिन से बने मजबूत शल्क होते हैं, चोंटे होते हैं और इसे चींटीखोर भी कहा जाता है क्योंकि यह चींटी को किसी भी जगह से खोद कर निकालने में माहिर होते हैं। ये चींटी और दीमक को खाते हैं। चाहे पौधा कितना भी सख्त या मजबूत है, अगर उसके अंदर इन्हें चींटी दिख गई तो उस पौधे की खैर नहीं, ये उस पौधे को नोच डालते हैं इनके बड़े-बड़े नाखूनों के कारण। और ये पालतू भी बनाए जा सकते हैं। क्या आप भी ऐसे जानवरों को पालना चाहेंगे? ये अगर आपके घर में होते तो आपके घर से में मौजूद जितने भी दीमक है, कीड़े हैं या चींटियां हैं, उन सबको सपाचट कर जाएंगे। इनकी जीभ बड़ी ही लंबी होती है और इन्हीं लंबे जीभ की सहायता से ये किसी छेद से भी चींटी को आसानी से निकाल लेते हैं क्योंकि इनके जीभ चिपचिपे होते हैं और उसमें चींटी सड़ जाती है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि ये किसी भी छिद्र से चींटी को खोद कर निकाल लेते हैं, चाहे वो ज़मीन हो, चाहे वो पेड़ हो, चाहे वो दीवार हो, किसी भी तरह के स्थल से ये चींटी को खोद कर निकाल लेते हैं। ये एक स्तनधारी है। पृथ्वी पर मात्र एक यह एक ऐसा स्तनधारी है जिसके शरीर के ऊपर शल्क होते हैं और कवच होता है। ये खतरा देखते ही अपने शरीर को पूरा गोल कर लेता है, जैसा कि आपने पहले देखा। इनके शरीर पर बड़े-बड़े चिमटे जैसी आकृति वाले सल्क होते हैं। हमारे लिस्ट का अगला जानवर है द गीज गोल्डन लंगूर। यह एक प्राचीन प्रजाति का बंदर है। यह भारत के पश्चिमी असम में पाया जाता है। इसकी खोज 1950 में की गई है। नेपाल की राजधानी काठमांडू में इन्हें पूजा जाता है। ये अपने शरीर पर गोल्डन कलर के मतलब कि सुनहरे बालों के लिए जाने जाते हैं और उनका शरीर जो है मुंह काला होता है। ये इतने ज़्यादा फुर्तीले होते हैं कि अपने शरीर से काफ़ी कम वजन के मतलब पतले से पतले तने पर भी ये आसानी से उछल कूद सकते हैं। ये आप देख पा रहे होंगे कितनी आसानी से ये उछल पाते हैं पतले से पतले पेड़ों पे और इनकी भी बहुत ही कम प्रजातियां बची है और इन्हें भी एक ऐसी सूची में रखा गया है जहां से जीवों को बचाया जा सकता है। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।